लूप मैं पूजा पड़ेल उप्यासिक ज्ञान दाइनि में आफ शभी का बहुत-बहुत स्रागत हैं तो चलिए हम लोगों ने कल बात की थी आपके अब कल लोगों ने बात की थी वैदिक संस्रिति के बारे में कि इसके जन्मदाता कॉन थे आरेयों के बारे में हम लोगों से जाना जाता है रिग वैदिक काल में कौन कौन से नदिया होती थी उस टाइम में होती थी और उनको उस टाइम में किस नाम से जाना जाता है तो इन सब बारे में हम लोगों ने कल बात की थी तो आज हम लोग जानेंगे वैदिक काल की जो नदिया है अभी तक हम लोगों ने तो आज हम लोग बात करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वेडिक काल की नदियों के जो नदिया है नहीं में 31 नदियों आपकी सहिन्ताओं में आप सहिंताओं में टोटल 31 नदियों का उलेक पाया गया है टोटल 31 नदियों का उलेक मिला है ठीक है 31 नदियों का आपका उलेक मिला है सहिंताओं में आपके सहिंताओं में आपके टोटल 31 नदियों का उलेक मिला है 31 नदियों का उलेख आपको मिला है आपकी सहिंताओं में 25 का उलेख अकेले रिगवेद में मिला है यह जो 31 है ना उनमें से 25 नदिया जो है 25 नदिया इनका अकेले जो है इसमें सिंदू का उलेख बहुत सरवाधिक बार हुआ है इसमें सिंदू का उलेख सिंदू नदि वैदिक काल में सिंदू नदि इसका उपयोग इसके नाम का उपयोग सरवाधिक बार हुआ है सरवाधिक बार हुआ है तिक सरवाधिक बार हुआ है इसका जो नाम का उलेख है वो आपके सरवाधिक बार हुआ है तिक सरवाधिक बार हुआ है और और क्या हुआ है तो इसमें और इसमें सरश्वती नदी, सरश्वती नदी यहां पर सबसे पवित्र नदी मानी गई है, ठीक है, सरश्वती नदी जो है, सरश्वती नदी, सरश्वती नदी यह आपकी सबसे पवित्र नदी है, सबसे पवित्र नदी मानी गई है, सबसे पवित्र नदी आपकी कौन सी है, तो वह आपकी सरसुति जी और यह है इनदिन चैन सरवाधिक बार संदुनदी के नाम का प्रयोग सरवाधिक बार हुआ है और आपकी सबसे जो पतर नदी माँनी गई है इसको नजीत मा भी कहा जाता है नदीत मा नजीत म xem कई नामों से इसको इसलिए पुकारा जाता है, इसको नदीतमा की नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, नदीतमा की नाम से भी इसको जाना जाता है, रिगवेदिक काल में 21 नदियों का सूक्त मिला है, रिगवेदिक काल में 25 नदिया रिगवेदिक काल में 21 नदियों का सूक्त सूक्त मिला है आपके सूक्त मिला है अगे बात कर लेते हैं और क्या पाएगे रिगवेदिक काल में विपासा विजिग वेदिक काल में आपका व्यास नदी का उल्लेक कहीं भी नहीं है व्यास नदी को किसि नाम से जाना जाता है व्यास नदी का विपासा के नाम से जाना जाता है के यहां पर कस्मीर कि मरुद्रवा मरुद्रवा न रिये हैं कस्मीर की उसका भी उलेघ आपको यहीं पर मिला है इसरा से मिली है underground कर लोग समत्र के बारे में उस्टाइम जानते थे इस बारे में भी जान करी मिली है इसी साहित की तो वैदीक साहित वैदीक साहित क्या होता है चारोवेद Sorry ब्रामभवड अरणक उपनिस्द हैं वैदिक साहित क्या होता है आपका वैदिक साहित क्या होता है जीन में चारो वेद हूँ दामभड हूँ अरणक हूँ हो कि कि बारे में बात की गही हो तो उसको हम क्या कहते हैं वैदिक साहिति के दिए हम से जानते हैं इसको यहां पर पुराने जब वैदिक काल में अपने सिस्यों को सिक्षा देता था उनको बोलता था और अपने सिस्यों को बोल कर लिख वाते थे ठीक है यह इसको बोलते हैं आपके इसको बोलते हैं वैदिक साहित है ठीक है यह अप पुरुसे है यह इस्वर यह मानों के द्वारा नहीं रचित किया गया है यह आत्म ग्यान है और यह वैदिक जो स्रोत है यह इस्वरों के द्वारा निर्मित किये गए हैं इस्वर के साम वेद रिगवेद यजुर वेद और साम वेद ये वेदत रही के नाम से जाने जाते हैं वेदत रही में आपका अथर वेद नहीं आता है ये इसमें क्योंकि इसमें यग्य के भिन भिन लौकिक नियम के बारें बताया गया है जादू तोना भूत प्रेत मरण आदी के बारें में जो है अथर वेद में बताया गया है इसलिए इसको वेदत त्रही से बाहर रखा गया है वेदत त्रही में आपके कौन कौन से आते हैं तो वेदत आपके वेदत रॉइद्टो रई है अथर वेद यह आपका वेदत रई में सामिल नहीं है क्योंकि इसमें यग्यादिकर्मकान के जो है प्रमार्ष बहुत ज़्यादा मिला है ठीक है इसको वेदत रखा गया है अथर वेद को कि आप बात करते हैं हम लोग रिगवेद की तो रिगवेद आर्यों का सबसे प्राचीन गन्त है रिगवेद आपका रिगवेद यह जो है आर्यों का आर्यों का सबसे प्राचीन गन्त है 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 आपका कि इस्तुथी का भाव है इसमें क्या है इसमें जो है इसमें देवी देवताओं देवी देवताओं कि इस्तुती का भाव है इस्तुती का भाव है देवी देवताओं की इस्तुती का भाव आपके कहा है तो वो रिगवेद में होता है रिगवेद में आपकी देवी देवताओं की इस्तुती का भाव है रिगवेद की रचना सप्त सैंधो प्रदेश में हुई थी इसकी जो हमदी स्प्रदेश में हुई थी कि सब तसेंदो प्रदेश के आपकी कल नदियों के बारे में बात चुन तो सब्सैंदों प्रदेश में रिगवेट का जो है क्या हो था रशना हुई थी इसके 10 मंडल इसके 10 मंडल है ठीक 128 सूक्त है दस मंडल है रिग वेद में और 128 आपके सूक्त है और क्या है यहाँ पे और क्या है आपके यहाँ पे और हैं 10,580 आपके मंत्र हैं 10,580 आपके क्या है यह 10,580 आपके मंत्र है ठीक 10,580 आपके क्या है इसमें मंत्र है मंत्रों को रिचा कहा जाता है बेदो का संक्रिन जो है महार्ची केष्ण द्वेपायन ने किया था वेदो का जो संकलन है न वो महार्ची केष्ण द्वेपायन महार्ची केष्ण द्वेपायन ने किया है महार्ची केष्ण द्वेपायन ने वेदो का संकलन किया है वेदो का संकलन किया है इसलिए इनको किस नाम से जाना जाता है इनको वेद और व्यास की नाम से जाना जाता है वेदो का संकलन आपको किस नहीं किया है वेदो का संकलन जो है महार्ची केश्ट द्वेपायन नहीं किया है इसलिए इनको किस नाम से जाना जाता है इसलिए इनको वेद व्यास की नाम से जाना जाता है रिगवेद के जो पंडित होते थे जो गुरु होते थे उनको होता नाम से जाना जाता है ठीक होता इनको ऐसे होता नाम से जाना जाता है रिगवेद के जो गुरु होते थे जो पंडित होते इनको होता नाम से जाना जाता है है हो cogoda नम संहुआ जाता है आगे बात करते है इसमें जो है सर इसमें ज fallen तेटिया ने मंडल से कितने है तो इसको दस मंडल ऑन के लोग कर लेते हैं तो पहले मंदल में क्या है प्रथम मंदल इसके जो प्रथम मंदल है प्रथम मंदल जो है इसमें जो है दीर्ग तमा और अंगीरा अंगीरा का वड़न किया गया है जो प्रथम है उसमें दीर्ग तमा और अंगीरा का वड़न किया गया है एक है मदुचंदा मदुचंदा तो आपके प्रथम मंदल में जो है वो दीर्ग तमा अंगीरा और मदुचंदा इसका वड़न आपको कहां मिलता है रिगवेद के प्रथम मंदल मिलता है दोती में दोती में क्या मिलता है आपके दोती में ग्रिट्समद का वड़न मिलता है दोती में आपके क्या मिलता है तो दोती में आपके ग्रिट्समद का वड़न मिलता है तोती में क्या मिलता है आपके त्रती में कि त्रती में मिलता है गायत्री मंत्र का बढ़न मिलता है इसको विश्वमित्र कि विश्वमित्र जी ने किया था ठीक विश्वमित्र जी ने गायत्री मंत्र का बढ़न किया था और यह कहां मिलता है आपको तो यह मिलता है आपका त्रती मंदल में मिलता है, रिगवेदी के त्रती मंदल में आपका मिलता है, ठीक है, रिगवेदी के त्रती मंदल में आपका मिलता है, चौथे मंदल में चौथे मंदल में वाम देव, वाम, वाम देव, क्रसी, क्रसी से सम्मंधित वर्ण है, प्रसी से सम्मंधित वर्णन है ठीक है वर्णन आपको मिलता है कहां पर तो वो रिगवेद के चौथे मंदल में आपका क्रसी से सम्मंधित वर्णन आपका कहां मिलता है तो वो मिलता है आपके चौथे मंदल में मिलता है रिगवेद के चौथे मंदल में मिलता है ठीक है आत्रिमुनी का वर्ण आपको कहा मिलता है तो अरिग्वेत के पाउच्वे मंदल में आपका आत्रिमुनी का वर्ण मिलता है, छत्रे में आपको मिलता है, प्रुट्री को मीटा के लेख देते हैं, चट्वे में तो चट्वे में आपका क्या मिलता है चट्वे में आपका मिलता है भारत द्वाज भारत द्वाज भारत द्वाज भारत द्वाज भारत द्वाज रिसी का वर्डन आपको मंदल के चट्वे मंदल में मिलता है चट्वे मंदल में मिलता है चट्वे मंदल में मिलता है और सात्वे मंदल में सात्वे में मिलता है सात्वे में क्या मिलता है डिसी वसिष्ट के बारे में आपको कहा मरन मिलता है वसिष्ट के बारे में आपको कहा मरन मिलता है तो वह सात्वे मंदल में डिसी वसिष्ट का मरन मिलता है और आठ्वे में मिलता है कदव कड़ कड़ का मिलता है बोरी किस में मिलता है तो तो रिग वे दिके आपके आठवे मंडल में कडवजी का वड़न मिलता है नवे में मिलता है पवुमान अंगीरा ठीक है नवे में पवुनाम अंगीरा पवुनाम अंगीरा मतलब सोम्रस सोम्रस का जो आपका वड़न पवुनाम अंगीरा का वड़न आपके कहां मिलता है तो वो नवे मंडल में मिलता है ठीक है और दस्वे मंडल में आपका मिलता है महा सूपती दस्वे में दस्वे में महा सूपती महा सूपती का वड़न आपको दस्वे में मिलता है ठीक दस्वे में आपका मिलता है ॉर प्षूद्र सूपती और हर चुद्र सूपती का वड़न आपको कहां मिलता है तो दस्वे मंडल में मिलता है तो आपके तब आगे बात कर लेते हैं हो आगे बात के बारे में कुछ और बाते हैं जो बहुत इंपर्टेंट की बारे में इंपर्टेंट है कि इसमें झाले मयं गर्द भाग और यह क्यां बाम्मर गंत सquito हूä Response किसी भीवेद में सारे वेदों के ब्रामाड गंत वे तो ब्रामाड गंत किसले होते हैं उनको ब्रामाड गंत किसले होते हैं क्योंकि उनको गद्ध भासा में लिखा जाता है और गद्ध भासा में समझने के लिए आसानी से समझने के लिए उनको ब्रामाड गंत लिखे जाते आसानी से घद्रे भासा में लिखा जाता है और उसलिए घद्रे भासा में उनको लिखा जाता है तिक ब्रामर्ण गंद आपके किस भाहसा में लिखे जाते हैं तो ब्रामर्ण गंद आपके जो है गद्ध भाहसा में लिखे जाते हैं इनके ब्रामर्ण गंद कितने होते थे एतरे यह एतरे और दूसरा कौन सा है एतरे है और दूसरा कौन सा है कोसितिकीद दूसरा है आपका कोसितिकीद तो एक होता था एक रिषी थे एक रिषी थे एक रिषी थे ठीक है एक रिसी थे जिनका नाम महिदास था ठीक है महिदास महिदास ठीक है लेकिन इनकी माता को जो नाम था वो था एतरा इनकी माता का नाम एतरा था इनकी माता के नाम पर ये महिदास जीने ही एतरा का इसका इसकी रचना की है एतरे की रचना जो है महिदास जीने ही की है लेकिन नाम है थैसा का नाम नाम यह इनकी माता की नाम पर गत्रें कौसितगी इसके निर्मार्ण करता कौन थे तो यह ते पूसी तक पूसी तक एक रीशी थे इन ने जो है कौसितगी की की रचना की है कौसितगी की रचना इन्हों है और अब आते हैं रिगवेद के अरणक इतने थे अरणक किसे कहते हैं किसे कहते हैं अरणक वो होते हैं जिनमें एक गुरु अपने सिस्वों को वनों में बैठाकर उनको पढ़ाता है और अपने बोले गया सब्दों जो होते हैं जो गुरु के द्वारा बोले गया सब्दों को जब लिखते थे और वह ग्रंद का निर्माड करते थे तो उसी को क्या बोला जाता था अरणक बोला जाता था उसी को बोला जाता है तो अरणक जो हैं सात्रों को द्वारा लिखी गही है अव्यान मार्ग के बीच का स्रोत होता है सेतू का कार्य करते किसका कर्मयोग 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 को और और ज्यान मार्ग ज्यान मार्ग के बीच के बीच जो है सेतु का काम करता है सेतु का काम करता है करमियोग और ज्यान मार्ग के बीच का सेतु का काम क्यों करता है तो वह अरड़क करता है ठीक है अब रिगवेट के दो अरड़क कौन से थे तो रिगवेट के दो अरड़क भी ऐतरे हैं अरड़क और कॉसित्की है कॉसित्की ही थे ठीक है उसमें यह बहत अच्छा है कि इसमें रिगवेट में याद करने बहुत आसान और सारे जी तने हम क्नों प्रक्राक को करने हैं यहें नोने पेतरे और नो Elise में आइटरे और कौसित्की इसके अरड़क भी एंपेस्त ग्रामर घंद च्छाह को व्लीग जानते हैं तो दोनों में कॉमन यही होता है तिक है उपनिशद उपनिशद्द क्या होते हैं उपनिशद्द जो छात्र गुरू के पास बैटकर ग्यान सीखता है तो उसको और यह वेदों के अंतिम भाग होते हैं यह वेदों के अंतिम भाग होते हैं उपनिशत उपनिसद के बारे हम लोग जानते हैं उपनिसद क्या होती है जो छात्र अपने गुरू के पास बैठकर ज्यान चीकता है तो उसको उपनिसद कहते हैं और यह हर एक चीज वेदो के अंतिम भाग में होते हैं ठीक है इसको वेदान्त भी कहा जाता इसलिए क्योंकि वेदो के अंतिम भाग में होते हैं वेदो के अंतिम भाग है यह वेदो के अंतिम भाग है ठीक है यह वेदो के अंतिम भाग होते हैं और और आपके बात कर लेते हैं संक्राचा संक्राचार जी ने क्या खा है संक्राचार वैसे तो 108 है वैसे तो आपको पता है कि यह 108 उपनी सद्हार है लेकिन संक्राचार जी के अनुसार संक्राचार जी ने इनको संक्राचार जी ने इनको 10 भागों में बाटा है तो इनको जान लेते हैं तो इनको जानते हैं आईए बात करते हैं पहला है इस, दूसरा है केन, पहला कौन सा है आपका, पहला है आपका उपनिसद में इस है, ठीक है, दूसरा कौन सा है आपका, दूसरा है केन, ठीक है, फिर उसके बाद, कट, उसके बाद आपका कौन सा है, तीसरा, तीसरा है आपका कट, तीसरा आपको कौन सा है, तीसरा है आपको कठ चौथा क्या है चौथा आपका है मुंडख चौथा है आपका चौथा आपको कौन सा है तो चौथा है आपका मुंडख तीसरा कौन सा है कठ और चौथा आपका है मुंडख फिर मांडुक्य और फिर कौन सा है आपका मांडुक्य मांडुक के हैं आपका अगला जो है वो मांडुक के है ठीक है मांडुक के है और फिर चांदोग यह फिर आपका चांदोग यह ठीक है अगला कौन सा है चांदोग यह और फिर उसके बाद व्रिय दार्ड़क उसके बाद व्रिय दार्ड़क से ब्रीदार्नक और पिर एत्रय से आपका यतले है और उसके बाद आपका है तैत्रय तैत्रय से प्सक्राइब के बाद perfectly कड yn तो उपनिस्त काज ऐने वैसे तो उपनिस्त की संक्रेकित इंस एक दो लेक और पहों कौन से हैं तो चांदोग और सात्मा ब्रहदाड़क है और अट्मा एतरे हैं और नौवा तैतरी है नौवा तैतरी एक हां गया एक हां गया कि दस्मा आपका हो जाता है प्रस्णा कि दस्मा ओगया प्रस्णा लेकिन इंपोटन नहीं है इसे ही आप लेकिन इंपन्तू क्या आपको बहुत हैं और को बहुत इंपोर्टन ने रिमक पoquy नौप कि आपको इनके ऑंदर वहां आपको बता हैं अगे बात करनें वह दिए्त की र webs गरमंटर औरardo आता है आज कि कृई टेलडर है । तो नहीं में आख करें दो कि दो बहुत ही दिटेल और ठीड बारे जाना है तो उम्मीद है कि आप सब लोगों को समाज में आएगा और जैसे आप स्ट्रॉब करके जर्म इसमतिय होती है जैसे लिख मनुियां कि स्ममतिय इन वहां जिवना बात करें संहवाल न्दर क्या है लों स्लिख मीलतिक प्रेट के बारे में जानें की तो चलिया आज यहीं क्थम करते हैं बाक्ई वेदों की बात हम लोग कल करेंगे ठीक है चलिये झाल वझा झाल